और यहां पर भी एक प्रकार से इंटिमिडेट किया जा रहा है ताकि बेटी को न्याय ना मिले। साइकोटिक कह दिया बेटी को, सुसाइड कर दिया बेटी ने, यह कह दिया गया। संदेश खाली में भी यही कह दिया गया कि ये महिलाएं झूठा आरोप लगा रही है, शाहजहां के साथ खड़े हो गए। उत्तर दिनाजपुर में जब ताजमुल ने एक महिला के साथ उत्पीड़न किया तो महिला को कैरेक्टरलेस कहा गया और ताजमुल के साथ खड़े हो गए। नाडियाड रेप केस में बच्ची के साथ बलात्कार हुआ, नाडियाड रेप केस में बलात्कारी को क्लीन चिट देते हुए कहा गया कि बच्ची जो है वो लव अफेयर कर रही थी। तो ये बलात्कारी बचाओ और बेटी को ही शर्मिंदा कराओ, ये पूरे गठबंधन का चरित्र है। और इसीलिए आज ये तस्वीर जो है ये बयां करती है कि ये इंडी अलायंस की स्थिति क्या है। ये इंडी अलायंस की स्थिति इस प्रकार से है कि सभी लोग चुप है, ये कोलिशन ऑफ साइलेंस बन चुका है, कोलिशन ऑफ साइलेंस। अब भी बंगाल में जब हम बात कर रहे हैं तो एक और वहां पर घटना हुई है। एक आदिवासी इलाके में बुर्दवान में एक 22 साल की बच्ची का गला काट दिया गया है और उसका जो खून से लथपथ शरीर है वो मिला है। मुझे लगता है कि इसके बाद भी जब पश्चिम बंगाल महिलाओं के लिए लगातार सबसे असुरक्षित जगह बनती जा रही है, आज भी अगर ममता बनर्जी जिम्मेदारी उठाने के बदले उनकी प्राथमिकता यह है कि मीडिया को डराओ, डॉक्टर्स को डराओ, धमकाओ, आम नागरिकों को डराओ, धमकाओ, तो ऐसा लगता है कि रविंद्रनाथ टैगोर जी ने तो एक बार बंगाल के विषय में कहा था, भारत के विषय में कहा था कि where the mind is without fear and the head is held high, जहां मन भयमुक्त है और मस्तिष्क ऊंचा रहता है। आज अफसोस के बाद साथ यह कहना पड़ रहा है कि ममता बनर्जी के बंगाल में आज महिलाएं भय में जी रही है और मस्तिष्क को छुपाते हुए जी रही है। हम मांग करते हैं कि ममता बनर्जी में अगर नैतिकता का कुछ भी अंश बचा है तो उन्हें इस्तीफा देना चाहिए और राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा और तमाम इंडिया अलायंस के नेताओं को अपनी ये लॉन्ग स्टैंडिंग चुप्पी छोड़, छोड़नी चाहिए।